हेलो एवरीवन, मैं हूं amita और perfect recipe with amita में आप सबका स्वागत। आज हम पके हुए चावलों से एकदम मज़ेदार टेस्टी सी रेसिपी बना रहे हैं। आप इसे चीला भी कह सकते हो या उत्तपम, जो चाहे कह लो, पर यह है बड़ा मज़ेदार। फटाफट से बन जाने वाली इस रेसिपी में हमने यूज़ की है बहुत सारी सब्जियां, तो इसमें टेस्ट के साथ-साथ हेल्थ भी है। तो चलिए इस बढ़िया सी हेल्दी रेसिपी को बनाना शुरू करें। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिए हैं ये पके हुए चावल। मैंने फ्रेश पकाए हुए चावल यहाँ पे लिए हैं। अगर आप चाहो तो बचे हुए चावलों से भी ये रेसिपी बना सकते हो। नॉर्मल हम जो घर में खाते हैं वही वाले ये चावल है। अगर मेजरिंग कप से नापते हैं तो दो कप ये पके हुए चावल है। चावल पकने के बाद मैंने इसे मेजर किया है। अब इन्हें हमें मिक्सी के जार में फाइन क्रश कर लेना है। ये सारे चावल मैंने मिक्सी के जार में डाल दिए हैं। अब हम इसमें कुछ और चीज़ें भी डालेंगे। ये आधी कटोरी मैंने इसमें दही डाल दिया है। अगर आपके पास दही खट्टा है तो आप थोड़ा सा कम डालें। दही डालने के बाद हम इसमें डालेंगे ये लहसुन। दस पंद्रह लहसुन की कलियां छील कर मैं इसमें डाल रही हूँ। अगर आपके पास लहसुन की पेस्ट है तो आप वो भी डाल सकते हैं। ये है हरी मिर्चें, चार हरी मिर्चें भी मैंने इसमें डाल दी है। मिर्च आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हमें फाइन क्रश कर लेना है। देखिए बिल्कुल इसी तरह से हमें इसे क्रश कर लेना है। इसे पीसते वक्त मैंने इसमें एक कटोरी पानी भी डाल दिया था। पानी डालने की वजह से ये पेस्ट एकदम स्मूथ बन चुकी है। अब इस पिसे हुए चावलों को हम एक मिक्सिंग बाउल में डालेंगे। ये सारे पिसे हुए चावल मैं इस बाउल में डाल रही हूँ। और अब हमें इसमें ये सूजी मिलानी है। एक कप सूजी मैंने इसमें डाल दी है। ये मीडियम वाली सूजी है। सूजी मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे ये कटी हुई गाजर। गाजर को आप कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। लगभग एक कटोरी गाजर यहाँ पे मैंने इस्तेमाल की है। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे ये शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है और लगभग एक ही कटोरी शिमला मिर्च मैं इसमें डाल रही हूँ। फिर हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक काट कर मैं इसमें मिला रही हूँ।
अगर आप चाहो तो इसमें बारीक चॉप करके टमाटर भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे दही का इस्तेमाल किया है, इसलिए मैंने इसमें टमाटर नहीं डाला। प्याज के बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया। हरे धनिए को मैंने अच्छे से धो के बारीक चॉप कर लिया है और इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। एक्चुअली नमक स्वादानुसार नहीं, सेहत के अनुसार ही डालना चाहिए। आप अगर नमक कम खाते हो तो कम डालिए। मैंने आधा चम्मच नमक इसमें मिला दिया है। अब हम इसमें मिलाएंगे पानी। जिस मिक्सी में हमने चावलों को पीसा था उसी मिक्सी में थोड़ा सा पानी डाल के वही पानी मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। पानी डाल के हमें ये सारा मिश्रण अच्छे से मिक्स कर लेना है। एक्चुअली हमने चावलों को पीसते वक्त भी उसमें एक कटोरी पानी डाल दिया था और नमक डालने के बाद सब्जियां भी अपना अपना पानी छोड़ेंगी, तो हमें बहुत ज़्यादा पानी की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। लगभग एक कटोरी पानी मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम इस मिश्रण को लगभग 10 मिनट तक ढककर रख देंगे ताकि सूजी वो पानी पी जाए और थोड़ी सी फूल जाए। 10 मिनट के बाद मैंने गैस पे एक तवा चढ़ा दिया है और तवा जैसे ही गर्म होता है मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा तेल। इस तेल को इस तरह से हम तवे पे फैला लेते हैं। ये तवा नॉनस्टिक का है तो बहुत ज़्यादा तेल की वैसे भी ज़रूरत नहीं है। अब इस बैटर को एक डीप स्पून भर के मैं इस तवे पे डाल रही हूँ। हमें इस बैटर को बहुत ज़्यादा नहीं फैलाना है। एक मिनट हम इसे ढक देंगे। एक मिनट के बाद आप देख सकते हो कितनी अच्छी भाप बनी है और इसे हम किनारे से छुड़ाते हुए इस तरह हल्के हाथ से पलट देंगे। आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसे किनारों से छुड़ाइए और फिर इसे पलट दीजिए, नहीं तो ये टूट जाएगा। पलटने के बाद आप देख सकते हो कितना अच्छा सुनहरा रंग इसके ऊपर आ चुका है। अब हम इस तरह से हल्का हल्का प्रेस करते हुए दूसरी साइड से भी इसे सेक लेंगे। दूसरी साइड से भी इसे अच्छा कलर आ चुका है। दोनों साइड से अच्छे से सेकने के बाद हम इसे तवे से उतार लेंगे। हमने इसमें जो सब्जियां यूज़ की है वो बहुत ही ज़्यादा फाइन चॉप करके यूज़ की है, तो उन्हें पकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता। बस एक ही मिनट की भाप पे वो पक जाती है। अगर आप चाहो तो उसमें पालक भी चॉप करके डाल सकते हो। अगर आप मेथी पसंद करते हो तो मेथी भी बारीक चॉप करके आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हो। आप इसमें लौकी भी कद्दूकस करके डाल सकते हो। आप इसमें बहुत सारे वेरिएशंस कर सकते हो। तो हो गई ना ये मज़ेदार रेसिपी।
आज की ये नाश्ते की फटाफट से बन जाने वाली हेल्दी और टेस्टी रेसिपी आपको कैसी लगी, ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और हाँ, ज़रा सी भी पसंद आई हो तो मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे ऐसी ही एक बढ़िया सी perfect recipe के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए, अच्छा अच्छा खाना बनाते रहिए, खाते रहिए और खिलाते रहिए।